दोस्तों आज हम बना रहे हैं धाबास टल भीन्दी मसाला अब लोगों अगर मेरी यह वाला रेसिप पसंद आते हैं तो प्लीज मेरे वीडियो के इसे लाइक का बटन क्लिक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे सेयर करें और इसी तरह के और भी रेसिपी आगे पाने के लि और इसी पिस हम तेयार कर लेंगे मसाले बनाने के लिए हमें जो जो चाहिए उसके लिए हमने यहापे प्यांच काट रहे हैं और प्यांच को हमें ज़्यादा बारी किसे नहीं करना है हम थोड़े मोटे मोटे पीसे करेंगे इसके बाद हम काटेंगे टमाटर और यहांपे हम टमाटर को ज्यादा ही यूज़ करेंगे और इसे सभी को हम बारीकी से काटेंगे बहुत बारीकी से ही काटेंगे रमांटर जादा डालने से स्वाद भी बहुत अच्छा आएगा और इसका जो खटब बनाएगा उससे स्वाद और भी बहतर होगा तो इसके लिए हम थोड़ा जादा ही रमांटर यूज़ करेंगे दो हरी मिर्ज को हम बीज में से ऐसे थोड़े से कट कर लेंगे और हमें एक प्यांच और अधरक लसुन का अच्छे से पेस्ट बना लेना है इसे विश भीन्दी का पानी अच्छे से ड्राई हो चुका है तो अभी हम इसे कट कर लेंगे पहले विड़ी के दोनों साइड कटके फेक देंगे फिर विड़ी को थोड़ा से तेड़ा कर के चर एगिए इस तरह से इससे भीन्दी टो उसके लिए हम गास ओन करके कडाये में टेल डाल लें हैं सो तुछ यहादा डालना है क्रोंकि विनि को स्टारड़ करना है है टिल कर्म होने पर अच्छे से विनि डाल लेंगे और गास का तो डियागयों को फ्राइअ को है बिच बिच में हम भीन्णी को थोड़ा सा चला लेंगे और इसी तरह से थोड़ी देर बाद ही मिन्णी में थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा इसी तरह का स्टुनेरा कलर आज जाएगा ज्यादा फ्राई नहीं करना है आमें तब हम भीन्णी को तेल से निकाल लेंगे और इसी तेल में से हम लगभग तीन बड़ा चमज तेल गढ़ाई में चोड़ेंगे और बाखी तेल निकाल लेंगे फिर छोड़े हुए तेल में हम डालेंगे आधा टीस्पून साबूद जीरा और वन फूट टीस्पून साबूद अजवाईन यानी जोण उसे कुछ सेगंद घूनके हम यह प्यांज डाल दिये हैं और प्यांज को हम मेडियम फ्लेम पर थोड़ी दिर भूनेंगे प्यांज में जब इसी तरह सा थोड़ा सा सुनेरा कलर आ जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे प्यांज और अध्रक लासून का पेस्ट और मिला दे हुए इसे पकाएंगे इसे भी हम दो से तीन मिनिट भून लेंगे उस दिर बाद जब आज अध्रक लासून सब अच्छे से भून जाएंगे तब इसमें डाल लेंगे हरीमेज और कटे हुए टमाटर मिला दे इसे और कवर कटके तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर अच्छे से मेल्ट ना हो जाए कुछ दिर बाद धक नाटा लेंगे और यह दिखिए टमाटर बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुके हैं तो अभी हम इसमें डालेंगे जो हमें पावडर मसाला डालना है उन सब को डाल देंगे इसमें एक एक कड़के जैसे कि यह लालमीच पावडर धनिया पावडर हल्दी पावडर लमक डालेंगे हम पहले हम बिन्दी में नहीं डाले थे तो उसे सब से हम डालेंगे गरम मसाला पावडर मिला दे अच्छे से और इसे मिलाते हुए हम लगभग दो मिनिट भूनेंगे शुके मसाले को अच्छे से भून जाना चाहिए उसके बाद हमें डालना है यहां पर तीन बड़ा चमस दही को अच्छे से फेट लिए हैं यहां पर हम थोड़ा सा जादा ही डाल रहे हैं दही के वज़े से यहां पर इस भिन्नी मसाले में एक अलग सा बहुत बढ़िया सा स्वादा आएगा दही डालने के बाद इसे हम लगभग दो मिनिट अच्छ को बहुत ही अच्छे से पकाना है जब रेसिपी हो कुछ मसाला टाइप का तो उसे बहुत ध्यान से थोड़ा से टाइम लगा के पकाना पड़ेगा उससे ही टेस्ट अच्छा आएगा तो उसके लिए हम लो मीडियम फ्लेम पर इसे कभर गड़के लगबग 5-7 मिनिट तक पक दाने के बाद हम धकन खोलेंगे और यह दिखिए मसाले में से तेल बाहर निकालाया है यानि मसाला बहुत अच्छी से पक चुका है मिला लेंगे इसे एक बड़ और स्पैचुला से इसे थोड़ा सा मैस्क कर लेंगे लेकिन ज्यादा नहीं हमने जो मोटे-मोटे प्यांच काटे थे उसके दाने मुह में लगना चाहिए अभी इसमें हम जो बिंडी फ्राइब करके रखी थे उसे डाल लेंगे और मिला लेंगे अच्छी से इसमें अगर आपको ग्रेवी थोड़ा ज्यादा चाहिए हो तो मसाले और डाले यानि प्यांच अद्रग लैस्रून देर पका लेंगे लगभग दो मीनित जादा नहीं तो मिन्य मसाला हमारा तैयार होने को है आप चाहिए तो इसे शुफी सुखे ही साफ कर सकते हैं इसमें ज्यादा टेस्ट होता है लेकिन हमें थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए तो उसके लिए हम इसमें डालेंगे पानी ही मिला लिया है हमने इसे जुफी क़खक कर के दो मिनी places पकाएंगे नो मीदियम विलेम पर पल πक यंच आर और ट跑 यह बो अए चाहिए हूँ दोड़ा से घ रख पन और चाहिए हो तो इसके सब मिला दे जुटा के भर अमचूर पाउडर फिर इसे गर्मा-गर्म सर्फ करें रोटी चापाथी या फिर पराठे के साथ तो दोस्तों मेरी ये भिद्डी मसाले की देसी पे आप लोगों कैसे रागा कॉमेंट बॉक्स पे मेरे सब ज़रूर सयर करें अच्छे लेगे तो लाइक करें जादसे जादसे श्यार करें और मे झाल झाल